आज हम आपको ट्राइसेरा जो एक अनूठा डिवाइस है उसके द्वारा शोल्डर आर्थोस्कोपिक सर्जी हमारे यहाँ पे किस तरह से की जाती है उसके बार में बताएंगे कन्वेंशनल शोल्डर आर्थोस्कोपि में तीन से चार अलग-अलग इंस्टूमेंट यूज होते हैं जिसको रेडियो फ्रिक्वेंसी, शेवर और बर कहते हैं एडवांस हॉस्पिटल में ट्राइसेरा नाम पर एक डिवाईस प्रयोग में लिया जाता है और यह डिवाईस थ्री इन वन है मतलब एक ही इंस्टूमेंट में हमें शेवर, बर और रेडियो फ्रिक्वेंसी तीनों का फायदा मिलता है यह डिवाईस थोड़ा महेंगा होता है परंतु इस डिवाईस के माध्यम से हम सरजरी की जो प्रिसीशन है सरजरी की जो एकुरेसी है, उसको काफी ह différent तक बढ़ा सकते हैं, सरजरी की स्पीड को बढ़ा सकते हैं और मरीज को जो हम रिजल्ट दे सकते हैं, वो काफी साफ कर सकते हैं बर्सा को अठा सकते हैं टीशू को तबाते ही शेविंग। सकते हैं यह डीवाइश जो शेविंग करने के भी योगत हो जाता है यह डिवाइश कहले हो जीमर वीपायोमेट नाम के कमपनी का परेटेंट्ट डिवाइस है और इसके काफी अच्छे रिजल्स हमें पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं सरजी की जो रिजल्स है उसको अच्छा करने में हमारे एडवांस हास्पिल के सरजी की रिजल्स को अच्छा करने में इस डिवाइस का बहुत महत्पू योगदान है और आज की डेट में हम अधिकांच केसिज में इस Tricera डिवाइस को प्रयोग में ले रहे हैं जिसे की मरीज को काफी अच्छे रिजल्स दिये जाए Shoulder Arthoscopic Surgery खास करत की Rotator Cuff Repair Surgery में यह डिवाइस बहुत ही काम का है और इस डिवाइस का प्रयोग करने से हम काफी अच्छे रिजल्स मरीज को दे सकते हैं अगर आपको भी Tricera डिवाइस के बारे में अधिक जानकरी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स पर लिके भेज सकते हैं अगर आपको shoulder की तकलीव जैसे की frozen shoulder या Rotator Cuff injury है तो नीचे दिया गए नंबर पर अपनी reports पेश के हमसे opinion ले सकते हैं